नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 3 मई से 12 मई तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों सुन लो, आखिर भगवान ने आप सभी के लिए क्या लिखा है, क्या देने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि इस समय जो घटनाएं होने वाली है दोस्तों, सुनकर आपके पसीने छूट जाएंगे। और दोस्तों ऐसी घटनाएं, ऐसी चमत्कारी आप जिंदगी में कभी भी नहीं देखी होगी और कभी भी नहीं सुनी होगी। आप सभी को बता दें कि इन दिनों में जो ग्रहों की स्थितियां होने वाली है, सभी के सभी दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही लाभकारी स्थितियां लेकर आने वाले हैं। आप सभी को बता दें कि इन दिनों में आप सभी के जीवन में सबसे लाभप्रद समय साबित होने वाले हैं। दोस्तों आप भगवान के सच्चे भक्त होने के कारण और आपके प्रेम स्वभाव अच्छे होने के कारण भगवान का आशीर्वाद आपके ऊपर अब बनने वाले हैं। अब आपके चारों तरफ से खुशियां ही खुशियां आने वाले हैं। अनेक कारण से, अनेक प्रकार से अब आपके घर में खुशियां ही खुशियां रहने वाले हैं। परंतु दोस्तों इस समय में आपका दायित्व यही होता है कि सभी इस समय का सही से सदुपयोग करें और कौन से समय में कौन सा कार्य करना चाहिए दोस्तों, ताकि आपको इतनी लाभ मिल सके, इतनी बड़ी-बड़ी सफलता मिले कि आपके दुश्मन आपको परेशान न करे और हमेशा आपसे जलने वाले लोग जलते रहें और आप बड़ी-बड़ी सफलता प्राप्त करते रहे। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों आपको किन चीज़ों से बचना है, किन किन चीज़ों से फायदा होगा, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, जिससे समय-समय पर हमारी न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। दोस्तों आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि वक्त रहते बदल जाओ, वक्त रहते बदल जाओ या वक्त को बदलना सीखो, मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो। इसी के साथ अपना वजूद ऐसा बनाओ कि तुम्हें कोई छोड़ तो सके पर कभी भूल न सके। अपना वजूद ऐसा बनाओ कि कोई तुम्हें छोड़ तो सके पर भूल न सके। इसी के साथ ईश्वर से हमेशा यही प्रार्थना करो कि हे ईश्वर, मुझे अधिक लेने के लिए नहीं, अधिक देने के योग्य बनाओ। कि मुझे अधिक लेने के योग्य नहीं, अधिक देने के योग्य बनाओ। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों पिछले कुछ समय में जो काम सोच के रखे थे अब वह चालू कर दें। आपका अवश्य कार्य सफल होंगे और एक चमत्कारी के रूप में आगे भी बढ़ेंगे।
दोस्तों, इस समय आपका गृह स्थिति उत्तम बनी हुई है। आर्थिक योजना से संबंधित कोई लाभ आसानी से भलीभूति होगा। धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में कुछ समय व्यतीत करने से आपको सुकून मिलेगा तथा व्यक्तित्व में भी निखार आएगा। घर के रखरखाव संबंधी योजना बन रही है तो वास्तु समस्त नियमों का भी पालन करना उचित रहेगा। अपने किसी खास हुनर को निखारने का प्रयास करें और आपकी प्रतिभा उभर कर लोगों के सामने भी आएगी। दोस्तों के साथ पारिवारिक गेट टुगेदर रहेगा। समय सुखनामा और मनोरंजन पूर्ण व्यतीत होगा। व्यस्तता भरी दिनचर्या की थकान भी दूर होगी तथा आपसी सलाह मशवरा बच्चों के लिए संबंधित किसी समस्या का भी निवारण होगा। दोस्तों, किसी भी तरह की दुविधा की स्थिति में परिवारजनों की सलाह लेना आपकी परेशानियों को हल करेगा। समय आपके लिए सकारात्मक परिवर्तन ला रहा है। चल रही उथल पुथल से भी राहत मिलेगी। दोस्तों, आपके नेगेटिव के बारे में बात करें तो दोस्तों, दूसरे के मामले में हस्तक्षेप करने से बचें और अपने ही काम से मतलब रखें। किसी सार्वजनिक स्थल पर वाद विवाद होने जैसी स्थिति बन रही है, कुछ समय आत्ममनन और चिंतन में भी अवश्य लगाएं। घर के वारिस सदस्यों के मान सम्मान और स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें। रुपए पैसे के मामले में किसी पर भी विश्वास न करें, कोई आपको धोखा भी दे सकता है। संतान की कोई नकारात्मक गतिविधि की पता चलने से मन खिन्न रहेगा, परंतु समस्या को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने का प्रयास करें। दोस्तों, कुछ नई जिम्मेदारियां आने से व्यस्तता बढ़ेगी, इसमें कोई नुकसान होने जैसी स्थिति बन रही है, इसलिए हिसाब किताब संबंधी कार्यों को सावधानी से करें, बिना बात किसी से भी ना उलझें। कोई भी समस्या आने पर उसके निवारण के लिए उसकी तह तक जाना जरूरी है। दोस्तों, किसी भी नकारात्मक परिस्थिति में अपना आपा न खोएं तथा उसका सामना शांतिपूर्ण तरीके से करें। गुस्से और आक्रोश की वजह से परिस्थितियां बिगड़ सकती है। दोस्तों, गुस्से बहुत शैतान चीज होते हैं, इसको जो यूज करते चलता है वो जिंदगी में कभी आगे नहीं बढ़ता है। इसलिए दोस्तों, गुस्से पर काबू करेंगे तो अवश्य आप आगे बढ़ेंगे और कोई भी समस्या को आपको झेलना नहीं पड़ेगा। युवा वर्ग अपने लक्ष्यों को आंख से ओझल न होने दें, नकारात्मक और व्यर्थ की गतिविधियों से दूर रहें। दोस्तों, भाइयों के साथ चल रहे मतभेद किसी वारिस सदस्य की मदद से सुलझाने का प्रयास करें, निश्चित ही सफलता मिलेगी। विद्यार्थी युवा वर्ग आजकल अपने लक्ष्यों के प्रति लापरवाही बरत रहे हैं, जिसकी वजह से इनके बनते कार्य में रुकावटें आ सकती है। दोस्तों, व्यवसाय में इस समय अपनी ऊर्जा और अपने जनसंपर्क को और अधिक विस्तृत करने में लगाएं। आपको कोई नए शुभ अवसर प्राप्त होंगे। मुश्किलों के बावजूद आप कामयाबी हासिल कर लेंगे। आपका गृह स्थिति अनुकूल बनी हुई है। कार्यक्षेत्र में किए गए बदलाव के सकारात्मक परिणाम मिलेंगे, इसलिए पूरी मेहनत और एकाग्रता से अपने काम पर ध्यान दें। व्यवसाय संबंधी किसी भी तरह का लेन देन करते समय बहुत अधिक सावधानी बरतने की जरूरत है। दोस्तों, व्यवसाय संबंधी उलझनें अभी बनी रहेगी। अनुभवी लोगों के सहयोग और मार्गदर्शन आपके लिए सहायक रहेगा। नौकरी में कारोबार बढ़ाने की वजह से तनाव रहेगा। बेहतर होगा कि अपने कारोबार को दूसरों के साथ बांटने का प्रयास करें। आप अपनी योग्यता और प्रतिभा कई फैसले लेने में समक्ष रहेंगे।
इस समय मार्केटिंग संबंधी कार्यों को स्थगित ही रखें। नौकरी में भी टारगेट हासिल करने की पूरी संभावना है। दोस्तों, सरकारी कार्यों में आ रही रुकावटें दूर होगी। नए कार्य की शुरुआत करने के लिए भी समय अनुकूल है। कोई भी व्यवसायिक निर्णय लेने में लापरवाही न करें, अन्यथा कोई बेहतरीन उपलब्धि हाथ से निकल भी सकती है। दोस्तों, कार्य क्षेत्र में इस समय बहुत मेहनत और व्यस्तता बनी रहेगी। साथ ही आपका प्रभाव और दबदबा बना रहेगा। अपनी कार्यप्रणाली में कुछ परिवर्तन लाना जरूरी है। सरकारी सेवारत लोगों को ऑफिस संबंधी किसी बदलाव की सूचना मिल सकती है। व्यावसायिक परेशानियां दूर होगी, कार्य में गति आएगी। कर्मचारी तथा स्टाफ पूरे मनोयोग से कार्य को गति देंगे। किसी अनुभवी व्यक्ति से मुलाकात होगा और व्यावसायिक जानकारियां का आदान प्रदान भी रहेगा। वहीं बात करें तो लव लाइफ की, परिवार में सुखद और प्रेमपूर्ण माहौल बना रहेगा। प्रेम संबंधों में गलतफहमी ना उपज न दें। दोस्तों, दाम्पत्य जीवन में उचित सामंजस्य रहेगा। युवा वर्ग व्यर्थ के प्रेम संबंधों में समय नष्ट न करके कार्य में पर ध्यान दें। दोस्तों, व्यक्तिगत गतिविधियों के साथ साथ विवाहित संबंधों में भी सामंजस्य बना रखना जरूरी है। प्रेमी प्रेमिका को डेटिंग करने का बेहतरीन समय मिलेगा। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य को लेकर देखा जाए तो त्वचा संबंधी एलर्जी जैसी समस्या बढ़ सकती है। पॉल्यूशन और धूप से अपना बचाव रखें। वर्तमान मौसम की वजह से गले में इन्फेक्शन और खांसी जुकाम की समस्या रह सकती है। लापरवाही बिल्कुल ना बरतें और उचित इलाज लें। दोस्तों, ज़्यादा मेहनत और परिश्रम का असर स्वास्थ्य पर पड़ेगा। कुछ समय अपने आराम के लिए भी निकालना जरूरी है। दोस्तों, किसी बात को लेकर सिर दर्द और तनाव रहेगा। समस्या को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने का प्रयास करें। साथ ही योगा और मेडिटेशन जैसी गतिविधियों पर ही ध्यान दें। आपके शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे।
चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, घर के मुख्य द्वार के ईशान कोने में तुलसी का पौधा लगाएं। रोजाना सुबह उस पौधे को जल अर्पित करें और सायकाल घी या तिल के तेल का दीपक जलाकर ग्यारह बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से अचानक घर में आपके धन आवक में वृद्धि होने लगेगी। और साथ ही साथ दोस्तों, घर के मुख्य दरवाजे के अंदर और बाहर की ओर गणेश जी के दो प्रतिभा लगाएं। इससे भी आपके घर में धन आवक रहेगी। दोस्तों, हम बात करते हैं आपके भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक छः है। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।